नमस्कार दर्शकों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आप ही के अपने कार्यक्रम चर्चा में, जिसमें हम चर्चा करते हैं आपसे जुड़े मुद्दों पर, आपसे जुड़े विषयों पर। साथियों, क्या आप बता सकते हैं कि भारत की सबसे बड़ी ताकत, सबसे बड़ी पहचान क्या है? वो है हमारा लोकतंत्र, जो हम सभी को ताकतवर बनाता है, देश को ताकतवर बनाता है। और इस लोकतंत्र का सबसे बड़ा उत्सव होते हैं चुनाव। चुनाव जब हमारे मतदाता, जो कि किसी भी वर्ग के हों, किसी भी समुदाय के हों, किसी भी तबके के हों, एक स्तर पर आकर अपने सबसे बड़े अधिकार यानी कि वोट देने के अधिकार का उपयोग करते हैं और अपने देश का भविष्य चुनते हैं, अपने खुद का भविष्य चुनते हैं। साथियों, आने वाले कुछ समय में हमारे प्रदेश में भी विधानसभा चुनाव होने को हैं। ऐसे में निर्वाचन आयोग की क्या-क्या तैयारियां हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा वोटर्स आकर, ज़्यादा से ज़्यादा मतदाता आकर अपना चुनाव के देने का अधिकार का और मत देने के अधिकार का उपयोग करें और साथ ही ये चुनाव निर्बाध तरीके से, सुरक्षित तरीके से संपन्न हो, इस बारे में आज हम चर्चा करेंगे। और चर्चा करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं हमारे प्रदेश की सीईओ यानी कि चुनाव आयुक्त, चुनाव मताधिकारी, वो हैं मैडम रीना बाबा साहेब कंगाले जी। आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम में।
नमस्कार।
मैडम, निर्वाचन आयोग की तैयारियां चल रही होंगी, अभी विधानसभा चुनाव होने को हैं, तो ऐसे में निर्वाचन आयोग ने क्या-क्या नई तैयारियां की हैं कि ज्यादा से ज्यादा जो हमारे मतदाता हैं वो हमारे साथ आकर जुड़े?
अभी वर्तमान में जो चुनाव होने हैं, जो कि इस वर्ष के अंत के पूर्व तक होंगे, उसको लेकर सबसे पहले तो मतदाता सूची शुद्धिकरण का काम चल रहा है।
हम्म।
हमारे जो प्रथम विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण था वो हमने जनवरी माह में पूर्ण किया।
हम्म।
अब द्वितीय संक्षिप्त पुनरीक्षण का कार्य चल रहा है। पुनरीक्षण का कार्य ये होता है कि जो आपकी मतदाता सूची है उसमें आ, हमारे मतदाता ऐसे न जुड़ जाए जो कि अन्य जगह पर भी दर्ज हो, तो मतदाता सूची के शुद्धिकरण का कार्य जो कहलाता है, आ, ये एक समयबद्ध तरीके से काम होता है।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
और 2 अगस्त से हमने सबसे पहले तो प्रारंभिक प्रकाशन मतदाता सूची का किया और हमारे पोलिंग बूथ्स है लगभग चौबीस हज़ार राज्य में पोलिंग बूथ्स है, एक करोड़ छियानवे लाख जो है मतदाता है।
जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
और इन सभी मतदाताओं तक हमारे बी एल ओज़ जो है, बूथ लेवल ऑफिसर, इस अभियान के दौरान यानी 2 अगस्त से 31 अगस्त के बीच में पहुंचेंगे।
हम्म।
और इनके घरों में यदि कोई ऐसे मतदाता है जो कि अभी-अभी 18 साल पूर्ण किया है जिन्होंने, उनके नाम इस मतदाता सूची में जुड़ेंगे।
हम्म। हम्म, हम्म।
इसके साथ-साथ ऐसे भी कई हमारे मतदाता हो सकते हैं जिनका कि पता बदल गया हो और वो राज्य के दूसरे क्षेत्र से किसी दूसरे क्षेत्र में चले गए हैं, तो किसी भी कारणवश, तो कॉलेज में पढ़ने वाले विद्यार्थी हो, चाहे वो कोई नौकरी पेशा व्यक्ति हो या किसी भी वजह से इस तरह से होता है, तो मतदाता सूची के शुद्धिकरण के इस अंतराल में जो है 2 अगस्त से 31 अगस्त तक नए मतदाता को जोड़ने का काम होगा और 22 सितंबर तक जो है इन दावा आपत्तियों का निपटारा होगा और 4 अक्टूबर को फिर फाइनली जो है हमारे अंतिम मतदाता सूची के प्रकाशन का काम होगा।
जी। हम्म। जी। हम्म। हम्म, हम्म।
तो इस तरह से मतदाता सूची के शुद्धिकरण के साथ हम मतदाता चुनाव की तैयारियां शुरू करते हैं।
जी। अ, आप हमारे प्रदेश के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी हैं और बहुत बड़ी जिम्मेदारी है आपके ऊपर कि ज़्यादा से ज़्यादा जो मतदाता हैं वो अपने घरों के बाहर निकलें और अपने मत देने के अधिकार का उपयोग करें। तो ऐसे में कई नए नवीन प्रयोग आप लोग इंट्रोड्यूस करने जा रहे हैं अभी विधानसभा चुनाव में। वेब कास्टिंग हो गई या एपिक कार्ड हो गए, इसके बारे में आप हमारे दर्शकों को क्या बताना चाहेंगे कि बहुत ऐसे नए प्रयोग किए जा रहे हैं?
देखिए, चुनाव आयोग तो प्रतिबद्ध है ही कि समाज के हर वर्ग और ख़ास तौर से कोई ऐसा वंचित वर्ग है तो उन तक ज़रूर मताधिकार का प्रयोग करने के लिए उन्हें हम सक्षम कर सके, इसका हमारा फोकस रहता ही है।
जी। जी।
ख़ास तौर से एक तो जो मिलेनियल वोटर्स हैं, यानी कि जो 18 टू 19 इयर्स का एज ग्रुप रहता है, हाँ, युवा वोटर्स है, फर्स्ट टाइम वोटर्स है, इनको लेकर के हमारा फोकस है।
हम्म, हम्म। जी, जो युवा वोटर्स हैं जो हमारे। हाँ। हाँ।
और सबसे अच्छी चीज़ जो कानून में परिवर्तन हुआ है, यानी कि 18 इयर्स पहले था कि साल का प्रथम दिवस यानी फर्स्ट ऑफ जनवरी ही केवल क्वालिफाइंग डेट होता था।
हम्म।
तो पिछले चुनाव में यदि आप उस समय 18 साल के नहीं पूर्ण थे तो आप मताधिकार का प्रयोग नहीं कर सकते थे।
हम्म। अच्छा, फिर अगले 5 साल तक उनको इंतजार करना पड़ता था।
बिल्कुल, बिल्कुल।
जी।
अब ऐसा है कि 1 जनवरी, 1 अप्रैल, 1 जुलाई और 1 अक्टूबर को भी यदि आप 18 साल पूर्ण करने जा रहे हैं तो हम आपका एडवांस एप्लीकेशन लेकर आपको मतदाता के रूप में, वोटर के रूप में दर्ज कर लेंगे और आप बिल्कुल अपने मताधिकार का प्रयोग कर सकेंगे।
जी। जी। जी, जी।
तो ये वोटर्स हमारे लिए एक स्पेशल फोकस ग्रुप है, इस वजह से हमारे लगभग साढ़े चार से छः लाख तक वोटर्स नए जुड़ेंगे, जो कि 18 इयर्स कंप्लीट होंगे।
बिल्कुल। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ।
अब आज की डेट में 17 प्लस है वो।
अरे।
आ, इसके लिए हमने लगभग 110 डेडिकेटेड हमारे ए ई आर ओज यानी असिस्टेंट इलेक्टोरल रजिस्ट्रेशन ऑफिसर्स होते हैं, इनको हमने नियुक्त किया है और ये सभी कॉलेजेस में, हाई हायर सेकेंडरी स्कूल्स में डेडिकेटेड रूप से काम करते हैं।
जी।
जहाँ पर भी नए दर्ज संख्या बढ़ती है तो वहाँ पर इन मतदाताओं के बीच में जो है हम फॉर्म्स बांटते हैं।
हाँ, हाँ।
इसके अलावा एक मोबाइल ऐप है, वोटर हेल्पलाइन ऐप।
जी। हाँ, हाँ।
तो क्योंकि सूचना तंत्र का ज़माना है तो डेफिनेटली इलेक्शन कमीशन का अपना खुद का ऐप है ये, और वी एच ए ऐप के माध्यम से बिल्कुल सिंपली आपको ये ऐप डाउनलोड करना है और आप एप्लीकेशन अपना फिलअप करेंगे तो ये ऑनलाइन हमारे तक पहुंच जाएगा और हमारे जो इलेक्टोरल ई आर ओज है, रजिस्ट्रेशन ऑफिसर्स, ये आपका नाम मतदाता के रूप में दर्ज कर लेंगे।
बिल्कुल। जी। हाँ, हाँ।
तो एक तो मोबाइल ऐप हो गया, उसके अलावा मिलेनियम वोटर्स के लिए ये जो एडिशनल हमने फैसिलिटी क्वालिफाइंग डेट्स की की है, ये एक नया प्रयास रहेगा। इसके बाद होम वोटिंग की फैसिलिटी ये फर्स्ट टाइम अब स्टार्ट होने वाली है और जितने भी हमारे वरिष्ठ नागरिक हैं, यानी जो 80 वर्ष, एटी इयर्स प्लस है और दिव्यांगजन है और कोविड पॉजिटिव यदि है, तो इन तीनों के लिए जो है हमने एक प्रोविज़न जो किया है वो ये है कि होम वोटिंग की सुविधा जो है अब इन्हें अवेलेबल रहेगी।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। अच्छा, जी।
यानी कि उन्हें ऑप्शन देना होगा कि एक फॉर्म ट्वेल्व डी है और जब भी चुनाव की घोषणा होगी, नोटिफिकेशन जारी होगा, तो ये ऑप्शन, ये विकल्प वो एक्सरसाइज कर सकते हैं और उसको एक्सरसाइज करने पर आपको फिर एक्चुअली मतदान केंद्र में जाने की आवश्यकता नहीं है और आपको घर बैठे ही आप अपना वोट दे सकते हैं।
हम्म, हम्म। अरे वाह।
जो पोलिंग पार्टी है वो पोलिंग पार्टी आपके घर पर आ, मत मतपेटी लेकर आएगी और मत मत मतपत्र के माध्यम से जो है अपने घर पर, घर की सुविधा से ही आप वोट कर सकेंगे।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। हाँ। जी, जी।
आ, उसके लिए जो रिटर्निंग ऑफिसर्स है वो ये फॉर्म ट्वेल्व डी सबसे भरवाएंगे और उसके माध्यम से वोटिंग होगी। इसके अलावा और पारदर्शिता लाने के लिए स्पेशली क्रिटिकल पोलिंग स्टेशंस में और ऐसे पोलिंग स्टेशंस जो अर्बन है जहाँ पर काफ़ी लंबा क्यू रहता है, उस के लिए हमने ये सुविधा की है कि 50 परसेंट पोलिंग स्टेशंस पर अब सीधा लाइव सीसीटीवी कवरेज रहेगा।
हम्म। अच्छा।
जो कि वेबकास्टिंग कहलाता है।
जी।
पहले ये संख्या काफ़ी कम होती थी और प्रायोगिक तौर पर ये चल रहा था, लेकिन इस चुनाव में ये फुल फ्लेज चलेगा और हमारे राज्य में चौबीस हज़ार पोलिंग बूथ्स है, इसमें से फिफ्टी परसेंट यानी कि ट्वेल्व थाउजेंड पोलिंग बूथ्स में लाइव कवरेज पूरे पोलिंग प्रोसेस का जिस दिन मतदान होगा उस दिन सुबह से ही ये शुरू हो जाएगा जब तक मतदान समाप्त नहीं हो जाता।
जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
तो आ, ये सब टेक्नोलॉजी और एडवांस टेक्नोलॉजी का फ़ायदा है।
हम्म, हम्म।
और ये सब जो है वो हम करने जा रहे हैं।
नहीं, निश्चित ही ये बहुत ही सराहनीय कदम है कि चाहे हम युवा मतदाताओं की बात करें तो बड़ी संख्या में जो चुनाव आयोग का ये जो कदम है, जो तारीखें बढ़ाई गई हैं, पूरे साल भर लगभग उनका रजिस्ट्रेशन हो सकता है। तो युवा मतदाता तो जुड़ेंगे ही, साथ में जो दिव्यांगजनों के लिए और हमारे जो बुजुर्ग हैं उनके लिए ये जो सुविधा प्रदान की गई है, उससे उनको जो सुख मिलेगा, एक वोट देने का एक जो अनुभूति मिलती है, वो निश्चित तौर पर बहुत ही सराहनीय कदम है। अभी हम समाचार पत्रों में अक्सर पढ़ते हैं एपिक के बारे में, तो एपिक किट क्या है, इसके बारे में आप हमारे दर्शकों को क्या बताना चाहेंगी?
बेसिकली एपिक तो आपका आइडेंटिटी कार्ड है, इलेक्टोरल आइडेंटिटी कार्ड, क्योंकि वो फ़ोटो बेस्ड रहता है इसलिए इलेक्टोरल फ़ोटो आईडी कार्ड कहलाता है।
जी। अच्छा।
और इस बार उसको एडिशनल सिक्योरिटी फीचर्स लाए गए हैं। अब एडिशनल सिक्योरिटी फीचर्स इसलिए लाए गए ताकि कोई भी डुप्लीकेशन इसका पॉसिबल नहीं हो सके।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
और इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में भी एपिक अवेलेबल है जो कि आप अपने मोबाइल पे डाउनलोड कर सकते हैं।
हम्म हम्म।
इसमें जो एक्स्ट्रा सिक्योरिटी फीचर्स है, क्योंकि ये पीवीसी कार्ड है तो घोस्ट इमेज है, होल, होलोग्राम है, और जो ये घोस्ट इमेज, होलोग्राम, वाटरमार्क, ये सब चीज़ें हैं, these are all additional features.
हम्म। हम्म।
QR code भी है, यानी कि आपका पता, आपके संबंध में डिटेल्स, आपकी उम्र, जेंडर, ये सारी चीज़ें जो क्यूआर कोड स्कैनर यदि किसी के पास है तो आप तुरंत उसको कैप्चर कर सकते हैं।
अच्छा। हाँ, हाँ।
तो फ्यूचरिस्टिक कार्ड है और इसके साथ में एक किट हम सभी मतदाताओं को देते हैं ताकि वो उनके लिए सुलभ हो सके, समझ उनकी बढ़ सके कि मतदान किस प्रकार से होता है और उनके क्या मताधिकार है, और एपिक कार्ड से संबंधित और कौन से पोलिंग स्टेशन में उनका रजिस्टर्ड एज अ वोटर वो लोग हैं, और अपने वोटिंग राइट्स को एक्सरसाइज करने के बारे में ये जानकारी दी जाती है।
हाँ, हाँ। अच्छा। हम्म हम्म। हम्म हम्म। अच्छा।
तो जब भी हम आप तक आप नए मतदाता बनेंगे, एपिक कार्ड पहुंचाएंगे तो एक एपिक किट भी उसके साथ में जाएगा।
तो ये वोटर आईडी कार्ड से किस किस तरह से अलग है?
आ, नहीं, ये है एपिक किट, यानी कि it is a voter ID card, उसके साथ में कुछ आईईसी मटेरियल जो रहता है, मतलब आपके लिए एक वोटिंग राइट्स के आपके यस, हाँ, तो जो आपका एपिक है that is your basic ID card which is most important.
हाँ, हाँ। तकनीकी तौर पर ज़्यादा एडवांस्ड है। जी, जी। हाँ, हाँ। Ji.
And जो मैंने बताया कि उसके उसमें एडिशनल सिक्योरिटी फीचर्स जो है उस वजह से उसका डुप्लीकेशन, उसका कई बार ऐसा हो, अ, अ, अनुभव है कि कोई अ, उसका फोटोकॉपी कर ले और फिर यूज़ कर ले और आपका अ, जो वोटिंग राइट है आपसे पहले वो पहुंच जाए, इम्पर्सनेशन के केसेस होते हैं या कुछ और तरीके से उसका दुरुपयोग भी हो सकता है।
हम्म हम्म। हाँ, हाँ। अच्छा। जी। हाँ, हाँ।
तो वो सभी चीज़ों से बचने के लिए जो है वो voter ID card with additional सिक्योरिटी फीचर्स ये बनाए गए हैं।
हाँ, हाँ। अच्छा, जो पूरी तरह से सुरक्षित है।
हाँ, पूरी तरह से सुरक्षित है। इसका मतलब ये नहीं कि आपके पास नया एपिक ही होना चाहिए।
हाँ, हाँ।
यदि आप नए मतदाता है तो आपको नया एपिक मिलेगा, वरना पुराना EPIC is also legally valid और वो भी लेकर यदि आप उपस्थित होते हैं कहीं किसी पोलिंग स्टेशन पे वोट देने तो वो भी मान्य रहेगा आपकी पहचान के रूप में।
अच्छा। okay. जी। जी, जी, ये तो हुई एपिक कार्ड की बात। पिछले चुनाव में हमने देखा महोदया कि चुनाव आयोग ने बड़े अच्छे तरीके ईजाद किए थे कि महिला जो हमारी वोटर्स हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा पोलिंग बूथ में लाने के लिए पिंक बूथ्स बनाए गए थे और जो पोलिंग स्टेशन हैं उनको बड़े आकर्षक तरीके से रंगोली से सजाया गया था, सेल्फी पॉइंट्स बनाए गए थे। तो इस बार भी क्या कुछ तैयारियां हैं महिला वोटर्स को ज़्यादा से ज़्यादा घर से बाहर निकलें और अपने मताधिकार का प्रयोग करें?
हम्म। हाँ, तो सबसे पहला कदम तो मताधिकार का प्रयोग करने की दिशा में होगा कि आप पहले मतदाता के रूप में दर्ज हो।
बिल्कुल।
और हमने ये प्रयास किया है विगत तीन वर्षों से कि जितने हम महिला मतदाताओं को दर्ज कर सके, आज हमारी जनसंख्या में जो लिंगानुपात है, जेंडर रेशियो है राज्य का, वो है 996।
हम्म, हम्म। जी। हम्म। हम्म, हम्म।
आ, लेकिन जो मतदाता सूची में यदि आप जेंडर रेशियो देखें, यानी कि हमारे राज्य के जो पुरुष मतदाता के विरुद्ध में महिला मतदाताओं की दर्ज संख्या, तो आपको आश्चर्य होगा कि वो पुरुषों से अधिक है।
अच्छा, जी।
हाँ, तो आज की डेट में जो है एक हज़ार पुरुष मतदाताओं पे एक हज़ार तीन महिला मतदाताएं दर्ज है।
हाँ, हाँ। तो ये तो एक बहुत बड़ी उपलब्धि है आप सभी के लिए।
हाँ जी बिल्कुल।
जी।
और इससे ये हुआ है कि महिलाओं में बिल्कुल उत्साह का ये संकेत देता है।
हाँ।
और मतदाता के रूप में दर्ज करने के लिए ख़ास तौर से हमने फोकस किया नवविवाहिता महिलाएं जो दूसरी जगह से किसी शहर में, गांव में आती हैं ब्याहता बनकर, तो अक्सर इन लोगों के नाम छूट जाते हैं।
हाँ, हाँ। जी। हाँ, हाँ।
तो नववधु सम्मान समारोह ये कार्यक्रम हमने चलाया और इस कार्यक्रम के माध्यम से हमने पाया कि पिछले मतलब काफ़ी समय से जो है वो ये जो जेंडर रेशियो था, एनरोलमेंट रेशियो है, उसमें बढ़ोतरी हुई है।
हाँ। हम्म। हाँ, हाँ।
और बालिकाओं को भी हम फोकस करते हैं, अठारह साल जैसे ही पूर्ण कर लेते हैं बालिकाएं तो हमारे कैंपस एम्बेसडर्स भी काफ़ी सारे हैं महिलाएं, उनके माध्यम से जो है बालिकाओं की ओर भी केंद्रित करते हुए जो हमारा प्रचार प्रसार का कार्यक्रम है वो चलाया जाता है।
हम्म। हम्म।
इसके अलावा जब एक्चुअली मतदान होगा तो महिला मतदाताएं आगे आए और वोट कर सके, इसके लिए हम संगवारी मतदान केंद्र एक कॉन्सेप्ट है जो कि पिंक बूथ है बेसिकली।
हम्म। हम्म। जी।
इसमें सभी जो कर्मचारी हैं हमारे प्रिसाइडिंग अफसर से लेकर पोलिंग अफसर तक, वो सभी महिलाएं रहती है।
हम्म, हम्म।
यहाँ तक कि सुरक्षाकर्मी भी महिलाएं ही होती है।
हाँ। जी।
और संगवारी मतदान केंद्रों में महिलाओं का की उपस्थिति भी हमने पाया है कि काफ़ी अच्छी रहती है।
जी।
तो राज्य में महिला मतदाताओं का केवल दर संख्या में बढ़ोतरी ही नहीं, उस पर ही हम रुकेंगे नहीं, बल्कि मतदान में भी इनका योगदान पुरुषों से अधिक रहे, इसकी ओर फोकस रहेगा।
जी। हाँ, हाँ। जी, जी, बिल्कुल, हमको भी उम्मीद है और बल्कि पूरा विश्वास है और ये हमारे प्रदेश के लिए भी एक उपलब्धि है और ख़ास करके आपके लिए उपलब्धि है क्योंकि आप खुद एक महिला हैं, तो मेरे ख्याल से आपने विशेष रूप से इस पर फोकस किया कि ज़्यादा से ज़्यादा महिला मतदाता जो हैं वो जुड़ें वोटर्स लिस्ट में और ज़्यादा से ज़्यादा अपने मताधिकार का प्रयोग करें।
जी। जी।
अब अगर हम प्रदेश की बात करें तो हमारा प्रदेश जो है वो काफ़ी समय से माओवाद प्रभावित रहा है और सुरक्षा के कुछ इसमें इंतजामात किए जाने चाहिए।
हम्म।
तो निर्वाचन आयोग कैसे सुनिश्चित करता है कि जो वोटर्स हैं वो सुरक्षित तरीके से अपने मत डाल सकें, खास करके संवेदनशील इलाकों में?
आ, इसमें मुख्य रूप से ये होता है कि जो केंद्रीय सुरक्षा बल है आ, उनकी हम अतिरिक्त आ, मात्रा में उन बलों का उपयोग करते हैं और इसमें निर्वाचन आयोग एक तो पूरा थ्री सिक्सटी डिग्री जो कानून सुव्यवस्था की वहाँ की स्थिति है उसका जायज़ा लेता है और वहाँ से आने वाले फीडबैक के बेसिस पे जो सिक्योरिटी डिप्लॉयमेंट है स्पेशली क्रिटिकल एरियाज़ में, क्योंकि दबाव रहित या बिल्कुल बाधा रहित मतदान हो, ये डेफिनेटली एक फोकस हो और मत मताधिकार का प्रयोग लोकतंत्र में हर किसी को करते बनना चाहिए।
जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। जी। बिल्कुल।
तो केंद्रीय सुरक्षा बलों के अतिरिक्त डिप्लॉयमेंट, उसके अलावा जो मैंने बताया अभी आपको कि सीसीटीवी कवरेज बिल्कुल पूरे चुनाव प्रक्रिया का, जो चुनाव के दिन मता मत, मताधिकार का प्रयोग लोग करेंगे तब, और माइक्रो ऑब्जर्वर्स भी यहाँ पर डिप्लॉय होते हैं जो कि केंद्रीय एजेंसियों के ही रहते हैं ऑफिसर्स।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
ऐसे सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को डिप्लॉय किया जाता है एज एन ऑब्जर्वर बूथ स्तर पर।
हम्म, हम्म।
आ, तो इस तरीके के सुरक्षा के कदमों को उठाया जाएगा और संवेदनशील इलाका है आ, हमारे राज्य का और इसको लेकर चिंता अवश्य रहती है, चिंता अभी भी है और पूरा प्रयास ये रहेगा कि बिल्कुल वहाँ के दूर दराज के क्षेत्रों से, ग्रामीण इलाकों से जो है हमारा मतदाता आगे आकर के बिना किसी भय के, लोभ के, प्रलोभन के आगे आकर मताधिकार का प्रयोग कर सके।
जी। हाँ, हाँ। जी। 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 जी बिल्कुल, और हमको भी पूरा विश्वास है कि।
जो संवेदनशील इलाके हैं उसमें जो निर्वाचन आयोग है जो भी कदम उठाएगा सुरक्षा के, तो मेरे ख्याल से जो हमारे मतदाता हैं वो बिना किसी डर के और आगे आकर अपने वोट डाल सकेंगे। लोकतंत्र तभी सफल होता है जब जो हमारे मतदाता होते हैं वो बिना किसी प्रलोभन के, बिना किसी दबाव में आए और अपने मताधिकार का प्रयोग कर सकें। तो ऐसे में आप हमारे दर्शकों को कैसे समझाना चाहेंगी कि बिना किसी के दबाव में आए सही उम्मीदवार का चयन करना कितना ज़रूरी है कि देश का भविष्य तो सुरक्षित हो ही, साथ ही उनका अपना खुद का भविष्य भी सुरक्षित हो?
देखिए, देश और दुनिया में जो हमारा भारत देश है वो अपने लोकतंत्र के लिए ही जाना जाता है।
बिल्कुल।
लोकतांत्रिक व्यवस्था में निष्पक्ष चुनाव संपादित कराने के लिए जो हमारी क्रेडिबिलिटी है, जो अधोसंरचना है, जो स्ट्रक्चर्स है एडमिनिस्ट्रेटिव, वो दुनिया भर में हम उसके लिए जाने जाते हैं।
हम्म हम्म। जी। जी।
तो ऐसे में कहीं पर भी किसी भी मतदाता के मन में कोई शंका नहीं होनी चाहिए कि वो अपने वोट की एक्सरसाइज कर सके।
जी।
हम लोग तो इनफैक्ट जो एडल्ट फ्रेंचाइज है और वो केवल पुरुष को नहीं बल्कि महिला, ऐसे दोनों को भी दिलाने वाले दुनिया का सबसे पहले देश रहे हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो एडल्ट फ्रेंचाइज जब हम एक्सरसाइज कर सकते हैं, वोटिंग राइट एक्सरसाइज कर सकते हैं, तो इसको एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी के रूप में हमें इसे देखना चाहिए।
जी। बिल्कुल।
और निष्पक्ष रूप से प्रलोभन में आकर बिना किसी भय के अपने मताधिकार का प्रयोग करना आज एक बहुत बड़ी लोकतांत्रिक जिम्मेदारी है, जो भावी पीढ़ियों के लिए, आने वाले भविष्य के लिए ये आवश्यक होगा कि हम इस जो अधिकार है, जो जिम्मेदारी है, इसका पूरा निष्ठापूर्ण तरीके से जो है वो वो करें।
जी। जी।
तो मेरा अपील ही होगी सबके लिए कि सबसे पहले तो विश्वास ज़रूरी है मन में कि हम इस लोकतांत्रिक व्यवस्था के के बहुत अभिन्न अंग हैं।
बिल्कुल। जी।
एंड ये ज़रूरी होगा कि एक ज़िम्मेदारी है, इसको अधिकार से ज़्यादा ज़िम्मेदारी के रूप में देखें और अपने फ्यूचर के लिए और इस देश के फ्यूचर के लिए ये ज़िम्मेदारी बहुत आवश्यक, बहुत ज़रूरी रहेगी।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
इस हिसाब से इस कर्तव्य का पालन करें।
जी जी। तो जैसा कि महोदया ने विनती की है दर्शकों से और अपील की है कि दर्शक ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में अपने वोट देने के अधिकार का उपयोग करें, बिना किसी के दबाव में आए और सही उम्मीदवार को चुनें। अब मैडम आते हैं एक मुद्दे पर जो कि हर चुनाव में छाया रहता है, ईवीएम मशीन से जुड़ा मुद्दा।
हम्म।
ईवीएम मशीन को लेकर हर चुनाव में हम देखते हैं कि कुछ संशय होते हैं, कुछ गड़बड़ियों की शिकायतों के इल्ज़ाम लगाए जाते हैं। तो आप कैसे हमारे दर्शकों को समझाना चाहेंगी कि ईवीएम मशीन कितनी सुरक्षित है और ये जो आरोप हैं ये कहाँ तक गलत है, कहाँ तक सही है?
आप ईवीएम मशीन फिर से मैं कह, कहना चाहूँगी कि largest democracy in the world which is using EVM machine and conducting elections through EVM.
ji. जी।
और बिल्कुल कोई मशीन है तो उसके ऊपर प्रश्न चिन्ह तो लगता ही है, लेकिन जो इसके संबंधित सिक्योरिटी फीचर्स हैं और जो प्रोटोकॉल है वो आयोग उसको लेकर हमेशा से ही बहुत गंभीर रहा है और इसको किसी भी प्रकार की कोताही और इसके प्रोटोकॉल में, में बरती नहीं जा सकती है।
जी। हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
तो ईवीएम सबसे पहले तो जो उसकी चिप होती है वो सिंगल टाइम प्रोग्रामेबल चिप होती है, जिसमें डायनामिक कोडिंग होता है।
अच्छा। हाँ, हाँ।
इसको जो निर्माता कंपनी है वो बनाने वाले दो ही कंपनीज है जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अंडरटेकिंग है और पब्लिक सेक्टर की, एक तो है ईसीआईएल और एक है बेल, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड।
जी। जी।
यहीं पर ये निर्मित होती है और कहीं से भी ये वाईफाई, ब्लूटूथ या रिमोटली एक्सेसिबल नहीं है।
जी। हाँ, हाँ। हम्म, हम्म।
यदि इसको हम किसी भी प्रकार से खोलने की कोशिश करते हैं या टैम्पर करते हैं, इसका स्क्रू या नट कुछ खोलने का, तो ये फैक्ट्री रीसेट हो जाती है।
अच्छा।
हाँ, तो इसका इस तरीके से कोडिंग है कि जो चिप है वो सिंगल टाइम प्रोग्रामेबल है और जो कोडिंग है वो डायनामिक कोडिंग सेट किया हुआ है। इसके अलावा इसको एक्सटर्नली किसी भी प्रकार से आप एक्सेस नहीं कर सकते, रिमोटली एक्सेसिबल नहीं है।
जी।
जैसे हमारे फ़ोन्स होते हैं, वाईफाई हो चाहे ब्लूटूथ हो, उससे हैक कर लिए जाते हैं।
जो हैक कर लिए जाते हैं। जी।
तो ये उसमें इनबिल्ट इस तरीके के सिक्योरिटी फीचर्स ऑलरेडी है।
हम्म, हम्म।
इसके अलावा भी कॉन्फिडेंस बिल्डिंग एक बहुत बड़ी और पारदर्शिता रहे, इसके लिए हम आ, सभी राजनीतिक दलों को बहुत शुरुआती दौर से ही, मतलब चुनाव आयोग छः माह पहले ही ईवीएम से संबंधित जो प्रथम जांच है उसको कराता है और उसमें सभी राजनीतिक दलों के जो रिप्रेजेंटेटिव्स है उनके समक्ष में इसकी प्रथम स्तरीय जांच होती है और उस जांच में मशीन को पूरी तरह से ओपन करके इसमें किसी भी प्रकार का टैम्परिंग नहीं हुआ है और कोई खराबी नहीं है, इसकी जांच की जाती है।
जी। हाँ, हाँ। जी। हाँ, हाँ। जी।
इसकी प्रॉपर सीलिंग होती है जिसमें कि पिंक पेपर सील का उपयोग होता है, टैग्स का उपयोग होता है और सभी पॉलिटिकल पार्टी रिप्रेजेंटेटिव्स की उपस्थिति में होने का फ़ायदा ये होता है, हम मॉक पोल भी उनसे करवाते हैं जिससे कि ये टेस्ट हो सके कि ये हैक नहीं है, it is not susceptible to any kind of mischief.
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ।
और ये पूरी प्रक्रिया का वीडियो रिकॉर्डिंग होता है और इसको इसके बाद भी और दो स्तरों पर, विभिन्न स्तरों पर इसकी जांच होती है, जो कि फर्स्ट रैंडमाइजेशन और सेकंड रैंडमाइजेशन कहलाता है।
हाँ। जी।
उस समय में जो भी मशीन किस पोलिंग बूथ पर जानी है वो पूर्व निर्धारित नहीं रहती है, ठीक है, और उनका अच्छे से मिक्सिंग होता है, रैंडमाइजेशन जो कि कहलाता है।
हाँ। अच्छा।
और रैंडमाइजेशन होने के बाद जो पोलिंग बूथ्स पे मशीन एलोकेट होती है वो फिर चेंज नहीं हो सकती है।
हाँ, हाँ।
हर मशीन का अपना यूनिक आईडी है, यूनिक कोड है, और वही मशीन वही निश्चित पोलिंग बूथ में जाएगी।
हाँ।
और कैंडिडेट्स को हम एडवांस में इसके बारे में बताते हैं।
अच्छा।
इसके अलावा भी जब एक्चुअली वोटिंग होती है जिस दिन, उस दिन भी वहाँ के जो पोलिंग एजेंट्स हैं उनकी उपस्थिति में कैंडिडेट्स के हम जो है वो मॉक पोल करवाते हैं, सो that आप टेस्ट कर सकिए, देखिए कि मशीन किसी भी तरीके से टैम्पर्ड नहीं है और टैम्पर प्रूफ या मिसचीफ प्रूफ है।
हाँ। हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म।
तो इस तरीके से जब इवन काउंटिंग के समय में जो काउंटिंग होती है उसमें से कुछ मशीनों को जो है हम उनके वीवीपैट स्लिप्स को भी फिजिकली
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
काउंट करते हैं। तो इस तरीके के आ, सभी प्रकार के हमारे पास में चेक्स एंड बैलेंसेस है, जिससे कि हम ईवीएम से रिलेटेड कई बार आक्षेप लगता है क्योंकि मशीन है और उसका डिफेंस केवल अच्छा प्रोटोकॉल फॉलो करके ही हो सकता है।
हम्म, हम्म। जी, जी। हाँ। तो मेरे ख्याल से आपने जैसा कि बताया कि हर स्तर पर यह सुनिश्चित किया जाता है कि किसी भी तरीके से ईवीएम मशीन से छेड़छाड़ नहीं हो सकती है और उम्मीद है जितनी अच्छी तरीके से आपने बताया है तो हमारे जो दर्शकों के मन में जो थोड़ा बहुत संशय होगा वो मेरे ख्याल से अवश्य ही दूर हो गया होगा।
जी।
चलते-चलते मैडम, आप हमारे दर्शकों को क्या संदेश देना चाहेंगी कि कैसे वो इस लोकतंत्र का जो चुनाव है, जो कि सबसे बड़ा जश्न माना जाता है, तो उसको कैसे ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आके सफल बनाएं?
तो आपने तो कहा ही कि लोकतंत्र का महात्योहार है और डेफिनेटली लोकतंत्र का सबसे बड़ा महात्योहार हमारे जो आने वाले चुनाव है, एक तो विधानसभा है और उसके बाद लोकसभा है।
जी, जी। जी। हम्म।
आइए और इसका हिस्सा बने और बिना किसी भय प्रलोभन के पक्षपात के अपने लोकतांत्रिक जिम्मेदारी का पूर्ण निष्ठा के साथ में निष्पादन करें।
जी, आपने इतने अच्छे तरीके से हमारे दर्शकों को समझाया कि निर्वाचन आयोग की क्या-क्या तैयारियां हैं चुनाव के मद्देनज़र और किस तरीके से वो ये सुनिश्चित कर रहा है कि वोटर्स के लिए, जो हमारे मतदाता हैं, उनके लिए ज़्यादा से ज़्यादा वो सुविधाएं मुहैया कराए कि वो अपने वोट देने के अधिकार का प्रयोग कर सकें। इसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।
Thank you.
तो दर्शकों, देखा आपने कि लोकतंत्र का जो एक महा उत्सव है चुनाव, उसमें आप अपना सबसे बड़ा जो अधिकार है, आपके वोट देने का अधिकार, उसका ज़रूर प्रयोग करिए। ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में वोट बूथ पर पहुंचिए और अपना मत डालिए। उम्मीद है कि आज का हमारा ये कार्यक्रम आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी के साथ हमको दीजिए इजाज़त। नमस्कार।